जय हिंद दोस्तों, जय हिंद बच्चों। भूगोल की क्लास में आपका स्वागत है। और आज हम आपकी जो सेकंड बुक है भारत लोग और अर्थव्यवस्था, उसके पहले और दूसरे चैप्टर के इम्पोर्टेंट जो MCQ क्वेश्चन हैं उनके ऊपर बात करेंगे। तो आप भी इस सीरीज़ में भाग लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में फिर आप अपना रिजल्ट है वो भी शेयर है वो कीजिएगा। एक चीज़ और बता दूं, भूगोल की दोनों बुक के जो बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन बनते हैं उनको मैंने टेलीग्राम के ऊपर डाल दिया है। अपना टेलीग्राम चैनल है SIDDHI VINAYAK SANGARIA, तो आप वहां टेलीग्राम से जुड़कर भी उन क्वेश्चनों को प्राप्त कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न और आपको भी साथ में उत्तर देना है। पहला प्रश्न है कि भारत में जैनियों का प्रमुख संकेंद्रण कहाँ है? यानी इंडिया में जैन जो कम्युनिटी है वो सबसे ज़्यादा किस क्षेत्र में है, ये आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने लिखे हैं, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर बताइए भी जैनी है वो सबसे ज़्यादा कहाँ है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन चार, उपरोक्त सभी। भी महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान के जो नगरीय क्षेत्र है वहां पर जैनी है वो सबसे ज्यादा है। और अगर आपसे ध्यान दीजिए, अगर बौद्ध के बारे में पूछ ले सबसे ज्यादा बौद्ध कहाँ है, तो वो आपको कहाँ मिलेंगे? महाराष्ट्र में मिलेंगे। चलिएगा अगले प्रश्न की बात करें। बहुत प्यारा प्रश्न, किस दशक के दौरान भारत में जनगणना वृद्धि दर है वो ऋणात्मक दर्ज की गई? किन 10 सालों में जो ग्रोथ है जो पॉपुलेशन की इंडिया में वो नेगेटिव दर्ज की गई? 1901 11, 11 से 21 या 21 से 31 और 41 से 51। बहुत ही सुपर डुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सही आंसर बताना है। बिल्कुल सही, 1911 से 1921। अकाल बहुत पड़ा था भाई इस टाइम। 1911 से 1921 स्वास्थ्य सुविधाओं की बहुत कमी थी, तो उसकी वजह से जनसंख्या जो वृद्धि दर है वो बहुत कम रही थी। अगला प्रश्न देखिएगा, तीसरा प्रश्न, कि किन दशकों को भारत में जनसंख्या विस्फोट की अवधि के रूप में जाना जाता है? किन दशकों को भारत में जनसंख्या विस्फोट की अवधि के रूप में जाना जाता है? यानी खूब जनसंख्या ग्रोथ है वो हुई 1901 से 21, 21 से 51, 51 से 81 या 81 के पश्चात, यानी आज दिन तक की बात करें तो। तो इनमें से चारों में सही आंसर कौन सा है? बिल्कुल सही, जनसंख्या ग्रोथ की जो थर्ड फेज है 1951 से 1981 है, वो जनसंख्या विस्फोट की अवधि के रूप में इंडिया में जाना जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा, ग्रियर्सन के अनुसार भारत में कितनी भाषाएं हैं? ग्रियर्सन भाषाविद है, भारत में कितनी भाषाएं इन्होंने बताई? 179, 544, 22 या 201। तो सही आंसर क्या है?
बिल्कुल सही, 179, 179 इन्होंने भाषा बताई, 544 बोलियां बताई। और आपको पता हो हमारे भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? 22 भाषाओं को मान्यता भी प्राप्त है। अगला प्रश्न देखिएगा कि भारत की जनगणना 2011 के अनुसार ग्रामीण और शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो इंडिया के ग्रामीण और शहरी पॉपुलेशन है वो सिलेबस में है, तो इस आधार पर यह आंकड़ा आपको याद होना चाहिए। चार ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, आपको बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। पूर्व में भी आप इसका अभ्यास है वो कर चुके हो। बिल्कुल सही, पहला ही ऑप्शन जो ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत है वो है 68.8% और शहरी या नगरीय जनसंख्या का जो प्रतिशत है वो लगभग 31.2% है। तो 68.8 100 में घटा देंगे तो बाकी है वो नगरीय जनसंख्या आ जाएगी लगभग 31.2% के आसपास। तो अगला प्रश्न देखिएगा, क्या जनगणना 2011 के अनुसार भारत की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर, दशकीय यानी 10 सालों की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही? तो अभी जो लेटेस्ट जो जनगणना हुई अपने 2011 में हुई, तो सीधी सी बात है 2001 से लेकर 2011 के बीच कितनी जो ग्रोथ हुई वो आपको बतानी है। चार ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, सही ऑप्शन क्या होगा इनमें से? बिल्कुल सही, तीसरा ऑप्शन 17.64% है वो दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर है इंडिया की। अगला प्रश्न है कि भारत की प्रथम जनगणना कब आयोजित की गई थी? भारत की प्रथम जनगणना कब आयोजित की गई थी? ऑप्शन आपके सामने लिखे 1872, 1873, 1874, 1875। तो भारत की प्रथम जनगणना हुई वो कब हुई? बिल्कुल सही, 1872 में। और उसके बाद आपको पता है 1881 से हर 10 साल बाद इंडिया में जनगणना है वो होती है। फर्स्ट टाइम 1872 में हुई, जो संपूर्ण भारत में नहीं हुई। संपूर्ण भारत में पहली जनगणना है वो 1881 में हुई थी और अंतिम जनगणना है वो 2011 में हुई। अब 21 में होनी थी लेकिन कोविड के दौरान सब कुछ ठप पड़ा है। देखते हैं आगे जनगणना है वो कब होती है। अगला प्रश्न देखिएगा, किन दशकों को भारत में जनसंख्या विस्फोट की अवधि के रूप में जाना जाता है? किन दशकों को भारत में जनसंख्या विस्फोट की अवधि के रूप में जाना जाता है? क्वेश्चन अपना रिपीट भी हो गया तो अच्छे से दे ही सकते हो, शायद इसका आप दोबारा गलत आंसर तो क्या दोगे। बिल्कुल सही, 1951 से 1981।
अगला प्रश्न है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या निम्न में से कौन सी है? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जो लगभग जनसंख्या है वो कितनी है? ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं। बिल्कुल सही, लगभग 121 करोड़ जनसंख्या है इंडिया की 2011 के अनुसार। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित राज्यों में से किस एक में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? जो ऑप्शन यहां दिए गए हैं उसके हिसाब से आपको आंसर देना है। सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व अगर ऑल ओवर राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में देखते हैं तो आपको पता है उत्तर क्या होता है, नई दिल्ली, अपना दिल्ली आ जाता है केंद्र शासित प्रदेश। और अगर अकेले राज्य की बात आती है तो हमें पता है बिहार का नाम आ जाता है। लेकिन यहां पर तो न तो दिल्ली की बात है न बिहार की है, तो दिए गए ऑप्शनों के आधार पर बताना है। तो इन राज्यों में से किसी एक में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है तो सही आंसर क्या होगा? वो आता है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल। अगला प्रश्न देखिएगा कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से किस राज्य में नगरीय जनसंख्या का अनुपात सबसे अधिक है? आपको पता है एक ग्रामीण जनसंख्या होती है, एक नगरीय जनसंख्या, तो शहरी पॉपुलेशन है वो सबसे ज्यादा कहाँ है, उसका अनुपात यानी परसेंटेज में आपको बताना है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन आपके सामने लिखे हैं वो बताइएगा इनमें से। बिल्कुल सही ऑप्शन सही है 3 नंबर महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में नगरीय जनसंख्या का अनुपात सर्वाधिक है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा एक समूह भारत में विशालतम भाषाई समूह है? चीनी, तिब्बती, ऑस्ट्रिक, भारतीय आर्य या द्रविड़? सही आंसर बिल्कुल सही, भारतीय आर्य, इनका परसेंटेज ऑफ रेशियो है वो सबसे अधिक है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि भारत में पहली संपूर्ण जनसंख्या कब संपन्न हुई? ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं 72, 81, 91 या 1901। याद कीजिए इनसे जुड़ा हुआ पहला प्रश्न भी आया। सबसे पहली जनगणना कब हुई? वो 1872 में हुई, लेकिन पहली संपूर्ण जनसंख्या कब संपन्न हुई? सही आंसर बिल्कुल सही 2 नंबर ऑप्शन 1881 में। अगला प्रश्न है कि भारत में जनगणना प्रति खालिस्तान वर्ष बाद होती है, 5, 7, 10, 15। तो बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न है, बिल्कुल 10 साल बाद होती है। राजस्व विभाग के जो आंकड़े होते हैं वो 5 साल बाद होते हैं, जैसे पशु गणना होती है तो वो 5 साल बाद होती है, लेकिन मानव की जनगणना है वो 10 साल बाद होती है। अगला प्रश्न देखिएगा, अभ्यास करते रहिएगा, कहते हैं ना करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान। थोड़ा सा ध्यान लगाकर हम प्रश्नों को बार बार अभ्यास में लाएंगे तो स्थायी रूप से ये चीजें आपके माइंड में रह जाएगी, नहीं भूलोगे कभी भी। बहुत प्यारा प्रश्न है माइग्रेशन से, भारत में प्रवास की कितनी धाराएं हैं? 2, 3, 4, 5। सही उत्तर बताना है कौन सा होगा। तो भारत में प्रवास की कितनी धाराएं हैं? 4। ग्रामीण से शहर, और ग्रामीण से ग्रामीण, शहर से शहर, शहर से ग्रामीण, चार प्रकार की धाराएं हैं। अब एक चीज ध्यान रखिएगा, ऐसे प्रश्नों के अंदर आपका उत्तर क्या है, कितनी धाराएं हैं, चार है। लेकिन ध्यान रखिए कि चार है वो किस ऑप्शन के अंदर है, एक दो तीन, तीन नंबर में है। आपके परीक्षा में ए बी सी लिखे आएंगे तो इस हिसाब से जो भी ए बी सी बनता है तो ये हो जाएगा तीसरा ऑप्शन। तो कितनी धाराएं हैं, चार। अगला प्रश्न बहुत प्यारा प्रश्न है कि शिक्षा और ज्ञान आधारित, शिक्षा और ज्ञान आधारित भारतीय प्रवासियों का विश्व में सर्वाधिक प्रसार कब हुआ? शिक्षा और ज्ञान को लेकर माइग्रेशन सबसे ज्यादा किस टाइम माना जाता है? 1960 के दशक में, 70 के, 80 के या 1990 के दशक में? बहुत प्यारा प्रश्न है, अच्छे से सोच समझ के आंसर दीजिएगा। 60, 70, 80 या 90? बिल्कुल सही, 1990, 1990 के दशक में शिक्षा और ज्ञान आधारित भारतीय प्रवासियों का विश्व में सर्वाधिक प्रसार हुआ है, फैलाव हुआ है। अगला प्रश्न है कि प्रवास किसमें प्रमुख योगदान देता है? जब माइग्रेशन होता है तो उससे सबसे मेन क्या चीज है उसके अंदर योगदान है वो मिलता है? प्रदूषण वृद्धि में, मुद्रा वृद्धि में, जनसंख्या वृद्धि में, इनमें से कोई नहीं। देखिएगा चार ऑप्शन आपके सामने, चौथा इनमें से कोई नहीं, ये तो कोई मतलब नहीं रहा, तीन बच गए। सोच के देखिएगा, माइग्रेशन, माइग्रेशन किसमें प्रमुख योगदान देता है? तो इसका सही आंसर बिल्कुल सही, जनसंख्या वृद्धि में, जनसंख्या वृद्धि में। तो एक स्थान से जब व्यक्ति दूसरे स्थान पर जाएगा तो वहां पर क्या होगा, पॉपुलेशन की ग्रोथ होगी, ऑप्शन के आधार पर देगा। अब आप ये नहीं सोच भी पॉल्यूशन, वो पॉल्यूशन बढ़ाने के लिए थोड़ी जा रहा है वहां पर, वो उसे वो अपने रोजगार के लिए कुछ अच्छा प्राप्त करने के लिए जा रहा है, जिससे वहां की जनसंख्या में वृद्धि होती है। वृद्धि यहां पर क्या हो जाएगी, ए पर कमी होगी और बी पर वृद्धि होगी। बी से कोई व्यक्ति ए में आएगा तो बी में कमी हो जाएगी और ए में वृद्धि हो जाएगी। तो यानी परिवर्तन जो हो रहा है, जनसंख्या वृद्धि जो धनात्मक भी हो सकती है और ऋणात्मक भी हो सकती है। अगला प्रश्न देखिएगा कि प्रवास से संबंधित पहला मुख्य संशोधन कौन से जनगणना वर्ष में किया गया था? माइग्रेशन के जब आंकड़े जनगणना के टाइम इकट्ठे किए जाते हैं उस टाइम पहला मुख्य संशोधन है इकसठ, इकहत्तर, इक्यासी, इक्यानवे, इसके आधार पर बताना है कब किया गया। बिल्कुल सही, 1961 में, 1961 में पहला मुख्य संशोधन है वो किया गया था। अगला प्रश्न है कि भारत में किस पड़ोसी देश में सर्वाधिक प्रवासी आए हैं? भारत में किस पड़ोसी देश से सर्वाधिक प्रवासी आए हैं? बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान या श्रीलंका से? वही प्यारा सा रटा रटाया प्रश्न, बांग्लादेश से सबसे ज़्यादा जो प्रवासी हैं वो इंडिया में आए हैं। अगला प्रश्न देखिए, किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में अप्रवासी आते हैं? भारत की बात हो रही है, पहले हमने दूसरे देशों की बात की तो बांग्लादेश से भारत में ज्यादा आते हैं। फिर आता है कि किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में अप्रवासी आते हैं?
ऑप्शन आपके सामने यूपी, महाराष्ट्र, दिल्ली और बिहार। तो कहां पर सबसे अधिक आते हैं? बिल्कुल सही, महाराष्ट्र। और महाराष्ट्र में भी आपको पता है सबसे ज्यादा मुंबई में है। तो किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में अप्रवासी आते हैं, आने वाले? तो महाराष्ट्र में ज्यादा आते हैं जब इंडिया के अंदर माइग्रेशन की बात होती है। उसके बाद है कि उत्प्रवासियों की सर्वाधिक जनसंख्या वाले राज्य हैं, उत्प्रवासियों की सर्वाधिक जनसंख्या वाले, तो भी यानी कहां से आते हैं। जैसे हमने कहा था भी महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा आते हैं, फिर दिल्ली की बात आती है, लेकिन वहां आते कहां से हैं इंडिया में, ये चीज आती है इसके अंदर उत्प्रवासियों में। तो उत्प्रवासियों की सर्वाधिक जनसंख्या वाले राज्य कौन से हैं? तो यूपी और बिहार। और हमेशा हम इकट्ठे ऐसे ही बोलते हैं यूपी बिहार। तो यूपी और बिहार से लोग सबसे ज्यादा है वो माइग्रेट होते हैं, रोजगार के लिए ज्यादा आते हैं यहां से लोग। अगला प्रश्न है कि जो लोगों के निवास स्थान अथवा उद्गम स्थान को छुड़वाने का कारण बनते हैं, छुड़वाने का कारण बनते हैं, वो क्या कहलाते हैं? अपकर्ष कारक, प्रतिकर्ष कारक, आप्रवास, जननांकिकीय कारक। निवास स्थान, अपने उद्गम स्थान को ऐसे ही तो कोई नहीं छोड़ता, कुछ न कुछ इसकी मजबूरियां रही होगी, कुछ न कुछ अच्छा पाने की आशा लिए हुए व्यक्ति अपने उद्गम स्थान, जन्म स्थान, निवास स्थान को छोड़कर दूसरी जगह जाता है, तो वो सारे कारण क्या कहलाते हैं? बिल्कुल सही, प्रतिकर्ष कारक है वो कहलाते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा कि प्रवास के वे कारण जो विभिन्न स्थानों से लोगों को आकर्षित करते हैं। भी किसी जगह पर आदमी आता है तो वो क्यों आ रहा है, वहां आकर्षित करने वाली जो चीजें हैं उनको क्या कहेंगे? हो सकता है वहां एजुकेशन सिस्टम अच्छा हो, रोजगार है वो ज्यादा हो, जो वेतन है वो ज्यादा मिलता हो, हॉस्पिटल की अच्छी सुविधा हो, अच्छे स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी हो, तो वो आकर्षित करने वाले कारक क्या कहलाते हैं? सही आंसर बिल्कुल सही, अपकर्ष कारक कहलाते हैं। अपकर्ष खींचते हैं जो। अगला प्रश्न है कि भारत में पुरुष प्रवास का मुख्य कारण क्या है? पुरुष जो माइग्रेट होते हैं इंडिया में, उनका मुख्य कारण किस वजह से? तो बिल्कुल सिंपल सा, काम और रोजगार। तो यानी काम की तलाश में व्यक्ति है वो ज्यादा प्रवास करता है। कौन? पुरुष की बात होती है। तो पुरुष काम की तलाश में ज्यादा प्रवास करता है। जब एक व्यक्ति है ए स्थान से बी स्थान के अंदर, बी जब ए स्थान के पुरुष बी स्थान के ऊपर चले जाएंगे तो उससे क्या फर्क पड़ेगा? बी स्थान के ऊपर पुरुषों की संख्या बढ़ जाएगी, जिससे यहां का लिंगानुपात है वो कम हो जाएगा। जबकि ए स्थान के ऊपर क्योंकि पीछे महिलाएं ज्यादा बचेगी, पुरुष बाहर चले गए, तो यहां पर जो लिंगानुपात है वो बढ़ जाता है। तो प्रवास से लिंगानुपात में भी परिवर्तन आता है। और आपको पता है युवा पुरुष ही काम के लिए बाहर जाएंगे तो पीछे यहाँ महिलाओं की संख्या, बूढ़ों की और छोटे बच्चों की संख्या है वो बढ़ जाती है। तो आप जनसंख्या के हिसाब से भी इनको समझने की कोशिश कीजिएगा, प्रवास होता है तो क्या-क्या फर्क है वो पड़ जाता है।
और पुरुष की बात होगी, अब एक महिलाओं की बात भी कर लें भी, भारत में महिला प्रवास का मुख्य कारण क्या है? शिक्षा, विवाह, व्यवसाय, काम और रोजगार। आपको पता है महिलाएं ज़्यादातर इंडिया के अंदर विवाह के उपरांत ही माइग्रेट होती है, यानी जब वो ससुराल में आ जाती है तो वो माइग्रेशन ही हो गया, माइग्रेट हो गई है, प्रवास हो चुका है। तो महिलाएं ज़्यादा काम के लिए कम प्रवास करती हैं इंडिया में, तुलनात्मक रूप से देखें तो विवाह के कारण प्रवास है वो ज़्यादा होता है। वो अपने उद्गम स्थान, जो निवास स्थान है उसको छोड़कर, पिता के घर को छोड़कर पति के घर की तरफ बढ़ती है। तो ये थे आज के 25 प्रश्न। उम्मीद करता हूँ अच्छे से तैयार हो रहे होंगे ये सभी। अब आप मुझे ये बताइएगा 25 में से कितने आपके प्रश्न सही हुए हैं, और नीचे कमेंट बॉक्स में अपना नाम, स्कूल का नाम अगर लिखना चाहें, डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखना चाहें तो लिखकर अपने मार्क्स हैं वो शेयर कीजिएगा, और सतत रूप से अभ्यास है वो करते रहिएगा। कल आपको अगले दो चैप्टर के जो क्वेश्चन आंसर हैं अच्छे से आपको तैयार करके रेडी रहना है, क्योंकि कोशिश यही है भी अब रेगुलर हम ये MCQ सीरीज़ है वो जारी रखें। कुछ जो प्रैक्टिकल का और मानचित्र को लेकर जो चीज़ें आपने हमसे और पूछी हैं तो उनके ऊपर भी जल्द थोड़ा सा स्वास्थ्य लाभ लेते हुए जल्द आपके सामने हाजिर रहूँगा। तब तक आप अभ्यास है वो जारी रखिएगा। चलिएगा, फिर मिलेंगे, तब तक जय हिंद, जय भारत।